हाय एवरीवन, तो आज हम अपने Two Pointer Technique के playlist में उसका क्वेश्चन नंबर सेकंड करेंगे, ठीक है। और क्वेश्चन का नाम है remove duplicates from sorted array. Question अच्छा है, इजी लेवल का है, बट ये अच्छा है, इसीलिए मैं हमेशा बोलता हूँ कि never ignore easy questions. Easy question आपको बहुत सिखाते हैं और ईजी क्वेश्चन पूछे भी जाते हैं क्योंकि वो अच्छे क्वेश्चंस होते हैं कुछ कुछ। लीटकोड नंबर 26 है, ठीक है। It has been asked by many good companies, Facebook, Microsoft, LinkedIn, Google, Amazon, Expedia, ठीक है। अब देखते हैं क्वेश्चन क्या है और समझते हैं। तो क्वेश्चन में आपको एक नॉन डिक्रीजिंग अरे दिया रहेगा, ठीक है। मतलब नॉन डिक्रीजिंग मतलब क्या हुआ कि अरे, कि एलिमेंट्स इक्वल भी हो सकते हैं या फिर ग्रेटर भी हो सकते हैं, ठीक है, लेकिन कभी भी घटेंगे नहीं, है ना। मतलब कभी भी ऐसा नहीं होगा 1 2 3 2 ये घट गया ना, ये नहीं होगा। इक्वल हो सकता है लेकिन 3 3 4 4 5, ठीक है। तो आपको ऐसा एक अरे दिया रहेगा। आपको क्या करना है, जितने भी डुप्लीकेट एलिमेंट्स हैं ना वो आपको हटाना है इस अरे से। जितने भी डुप्लीकेट एलिमेंट्स हैं वो हटाना है, लेकिन आपको इन प्लेस करना है, मतलब इसी अरे को मॉडिफाई करना है, ठीक है। इसी अरे को मॉडिफाई करना है और आपको साइज़ बताना है कि टोटल कितने यूनिक एलिमेंट्स थे, ठीक है। जैसे मान लो ये आपका इनपुट था ना zero zero triple one double two double three four, तो इसमें यूनिक एलिमेंट्स कौन कौन से है, 1 0 1 2 3 4। उसके बाद जितने भी बचे हुए हैं ना, एक और 0 था यहाँ पर, फिर 2 1 यहाँ पर है, फिर एक और 2 यहाँ पर है, फिर, उम, एक 3 यहाँ पर है, तो वो सारे यहाँ पर आ जाए, I don't care, ठीक है। आपको बस साइज़ भेजना है कि भाई मेरे पास 5 यूनिक एलिमेंट्स थे, देख रहे हो। तो टोटल कितने एलिमेंट है, 1 2 3 4 5, वही आपको भेजना है इनपुट 5। फिर वो कंपाइलर अपना खुद चेक कर लेगा कि शुरू के 5 एलिमेंट्स जो आपके अरे में है, जो आपने मॉडिफाई किया है, क्या वहाँ सही में यूनिक एलिमेंट्स हैं, वो चेक कर लेगा आपके लिए। आपको बस यूनिक एलिमेंट्स बताने हैं, है ना। इसको रिमूव करना है डुप्लीकेट एलिमेंट्स और उसके साइज़ भेजना है कि शुरू का कितना साइज़ में सारे यूनिक एलिमेंट्स आपने डाले हैं, ठीक है। तो देखते हैं, क्वेश्चन तो समझ में आ गया होगा, देखते हैं इसको सॉल्व कैसे कर सकते हैं, ठीक है। तो देखो यार, क्वेश्चन में तो साफ साफ लिख दिया है कि आपको एक्स्ट्रा मेमोरी नहीं लेना है, ओ वन एक्स्ट्रा स्पेस होना चाहिए, ठीक है, और आपको सेम इनपुट अरे को ही मॉडिफाई करना है। तो भाई आपके पास कोई और चारा ही नहीं है कि आपको इसी में लूप करना पड़ेगा भाई, इसी इनपुट में आपको लूप कराना पड़ेगा, ठीक है। तो Two Pointer यहाँ हेल्प करेगा हमारी, देखते हैं कैसे। देखो मैं ये मान के चलूँगा कि जो आई इंडेक्स है ना वो हमेशा यूनिक एलिमेंट को पॉइंट करेगा, ठीक है, और जे जो है, वो जो जे है वो बंदा यूनिक एलिमेंट ढूंढ के लाएगा और आई को देगा, बात समझ में आई? आई जो है वो हमेशा यूनिक एलिमेंट के लिए रहेगा और जे जो है यूनिक एलिमेंट लेकर आएगा आई के पास, ठीक है। इंडेक्सिंग कर देते हैं zero one two three four five six seven eight nine, ठीक है। अब स्टार्ट करते हैं। जे जे पूरा एंड तक जाएगा, वो ढूंढता रहेगा यूनिक एलिमेंट और वो आई को देता रहेगा। चलो ठीक है, अभी देखते हैं। जे है वन फर्स्ट इंडेक्स में। जे ने बोला कि भाई, जे ने आई को बोला भाई मेरे पास जो एलिमेंट है वो तेरे बराबर ही है। तो आई बोलेगा नहीं यार मुझे यूनिक एलिमेंट चाहिए, तो जे आगे जाएगा। तो जे को यहाँ से काट के जे आगे आ गया, ठीक है। अब जे बोलेगा भाई मेरे, जे आई को बोलेगा भाई मेरे पास है ना अभी एक यूनिक एलिमेंट आया है जो कि वन है, जो तेरे बराबर नहीं है। तो आई बोलेगा चलो ठीक है, उस यूनिक एलिमेंट को मेरे पास भेजो, मैं उसके लिए एक जगह बना रहा हूँ, ठीक है। तो देखो क्या होगा, आई एक आगे बढ़ जाएगा, आई यहाँ पर आ गया और बोलेगा चल भाई मुझे वो यूनिक एलिमेंट दे दे। तो इस ज़ीरो को हटा के वो यूनिक एलिमेंट हम लोग यहाँ लिख देंगे, ठीक है। अब फिर जे आगे बढ़ेगा, जे आई को बोलेगा भाई मेरे पास अभी वन एलिमेंट वन है, तो आई बोलेगा नहीं मैं, मैं भी वन ही हूँ, मुझे यूनिक एलिमेंट चाहिए। तो जे बोलेगा ठीक है आगे बढ़ता हूँ, तो जे आगे बढ़ा, फिर जे के पास वन ही है जो कि आई में है ऑलरेडी, तो जे फिर आगे बढ़ेगा, जे को मिल गया टू। जे आई को बोलेगा भाई आ, मुझे एक यूनिक एलिमेंट मिल गया टू जो कि तेरे बराबर नहीं है। तो आई बोलेगा ठीक है मुझे मेरे पास भेज उसे, मैं उसके लिए एक जगह बना रहा हूँ। तो आई क्या करेगा, जगह बनाया, आई यहाँ पर आ गया और बोलेगा चल अब मुझे वो एलिमेंट दे दे, तो वो एलिमेंट इसके पास आएगा और वो टू हमने यहाँ लिख दिया, ठीक है। अब जे फिर आगे बढ़ेगा, जे आई को बोलेगा भाई मैं मुझे टू मिला है, तो आई बोलेगा मेरे पास ऑलरेडी टू है, आगे बढ़ जाओ। तो जे आगे बढ़ गया। अब जे बोलेगा भाई मेरे पास थ्री है, तो आई बोलेगा ठीक है यूनिक एलिमेंट है क्योंकि मैं तो टू हूँ, तो मैं इसके लिए जगह बना रहा हूँ, मुझे भेज वो उस थ्री को। तो आई यहाँ पर आ गया और जे ने थ्री को भेज दिया आई के पास, तो यहाँ पर हमने थ्री डाल दिया आई के पास, ठीक है। देख रहे हो हर बार आई एक यूनिक एलिमेंट के पास है, ठीक है। अब जे आगे बढ़ेगा, ये थ्री है, आई में ऑलरेडी थ्री है, आगे बढ़ना पड़ेगा जे को, ठीक है, यूनिक एलिमेंट चाहिए हमें। जे यहाँ पर आ गया, फोर आ गया। जे आई को बोलेगा भाई मुझे फोर मिला है, तो आई बोलेगा ठीक है वो यूनिक है क्योंकि मैं थ्री हूँ, तो मैं आगे बढ़ रहा हूँ उसके जगह बनाने के लिए, तो मुझे भेज दे। तो जे ने फोर को भेजा यहाँ पर, यहाँ पर फोर हमने लिख दिया आई के पास। आई देख रहे हो हर बार यूनिक एलिमेंट के पास है। जे फिर आगे बढ़ेगा, जे यहाँ आ गया, हम आउट ऑफ बाउंड हो गए, हमारा काम खत्म। अब देखो ध्यान से यहाँ पर, यहाँ ध्यान से देखो, आई शुरू का पाँच एलिमेंट मेरा यूनिक है, ठीक है। इसके आगे क्या हो रहा है क्या नहीं हो रहा है, I don't care, I I really don't care. मुझे बस आउटपुट में भेजना है। कितना साइज़ है भाई इसका, एक दो तीन चार पाँच, यानी कि आई प्लस वन भेज सकते हैं ना, आई प्लस वन, ये मेरा आउटपुट होगा। इसका आउटपुट क्या हो जाएगा, फाइव। तो कंपाइलर क्या करेगा, मेरे अरे को देखेगा और शुरू के पाँच एलिमेंट को देखेगा कि सारे यूनिक है कि नहीं। यूनिक है तो हमारा आंसर एक्सेप्ट हो जाएगा।
ठीक है, देख रहे हो कितना सिंपल और कितना सटीक सोल्यूशन था। हमने आई को सिर्फ यूनिक एलिमेंट के पास रखने के लिए कहा और जे को बोला भाई जे जो जे पॉइंटर है तो आगे जा और मेरे लिए यूनिक एलिमेंट लेकर आ। ठीक है, सिंपल था, बस समझने की देरी थी। और ऐसे ही स्मार्ट क्वेश्चंस ना पूछे जाते हैं यार इंटरव्यू में, ठीक है, इंटरव्यू में तो पक्का पूछा जाता है ऐसा, ऐसे स्मार्ट क्वेश्चंस, इसीलिए इतनी जगह पूछा जा चुका है ये, है ना। तो इसका coding करते हैं, बिल्कुल सेम स्टोरी बताऊंगा, एकदम सेम स्टोरी बताऊंगा और coding करते हैं, बहुत सिंपल हो जाएगा। ठीक है, तो ठीक है, क्वेश्चन देख लेते हैं, बिल्कुल वही क्वेश्चन है। नॉन डिक्रीजिंग ऑर्डर में आपको एक नम्स अरे दिया रहेगा, आपको डुप्लीकेट हटाना, इन प्लेस हटाना है, मतलब एक अलग से स्पेस नहीं लेना आपको, सेम इनपुट अरे को आपको मॉडिफाई करना है। ठीक है, और आपको बस साइज़ भेजना है कि जितने आपको स्टार्टिंग में कितने यूनिक एलिमेंट्स है, और वो फ-, सारे first part of the array में होंगे। देख रहे हो, you must instead have the result be placed in the first part of the array, जितना भी आपने साइज़ निकाला है उतने पार्ट में। More formally, if there are k elements after removing the duplicate, then the first k elements of nums should hold the final result. Starting के first k elements, जो आप, जो k मतलब जो आप साइज बताओगे कंपाइलर को, उतने एलिमेंट में आपका रिजल्ट होना चाहिए। इट डज नॉट मैटर कि आपने k के बाद क्या रखा है, कुछ भी रख दो, फ़र्क नहीं पड़ता। ठीक है, return k after placing the final result in the first k slots of nums. ठीक है, और ये बार बार इन्होंने, अ, स्ट्रेस किया है कि ओ वन एक्स्ट्रा मेमोरी में करना है और आपको सेम इनपुट को मॉडिफाई करना है। तो यार कहानी बिल्कुल सेम होगी वैसे ही, नम्स डॉट साइज, ठीक है, int i is equal to zero होगा, j is equal to one होगा, है ना। ऐसे स्टार्ट करेंगे, while j is less than n, है ना। मैंने क्या बोला था, if nums of i is is not equal to nums of j, मतलब हमें एक यूनिक एलिमेंट मिल गया, गॉट अ यूनिक एलिमेंट, है ना, एक यूनिक एलिमेंट मिल गया। तो मैं क्या करूँगा, आई जगह बनाएगा ना जे के लिए, तो आई प्लस प्लस करके नम्स ऑफ आई में हम नम्स ऑफ जे को डाल देंगे और जे अपना आगे बढ़ता रहेगा सफ़र में, टू फाइंड यूनिक एलिमेंट्स, है ना। लास्ट में आई प्लस वन ही मेरा साइज था। देख रहे हो कितना सिंपल हो गया, इससे सिंपल क्या ही होगा यार। पाँच छः लाइन का कोड है, लेकिन कितना प्यारा सोल्यूशन है और अच्छा क्वेश्चन भी है, है ना। सारे एग्जाम्पल टेस्ट पहले रन कर लेते हैं। ग्रेट, सारे पास हो गए हैं। सबमिट करके देखते हैं। ग्रेट, सबमिट हो गया है, एक्सेप्ट हो गया हमारा सोल्यूशन। आई होप आपको समझ में आया। कोई भी डाउट होता है क्वेश्चन में रेज करो, ठीक है, कमेंट सेक्शन में रेज करो, I try to help you out. See you guys in the next video. Thank you.